शुक्रवार को एक बड़ा विमान हादसा हो गया है। एयरफोर्स का एक विमान जो कि मिलिट्री स्टूडेंट्स को लेकर जा रहा था, वो शुक्रवार को हादसे का शिकार हो गया। इसमें 25 लोगों की जान चली गई है। नमस्कार, मैं हिना श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं Pragati Media. यूक्रेन में एक विमान हादसा का शिकार हो गया है। इस हादसे में अब तक 25 लोगों के मारे जाने की खबर आई है। यह विमान यूक्रेन की वायुसेना का है। सूत्रों के मुताबिक इस दुर्घटना में मिलिट्री स्टूडेंट समेत 25 लोग मारे गए हैं। इसके अलावा दो लोग के बहुत ही गंभीर रूप से घायल होने की सूचना मिली है। यह हादसा यूक्रेन के पूर्वी हिस्से में खारकीव इलाके में हुआ है। यूक्रेन के मंत्री ने इस हादसे की पुष्टि की है। उप गृह मंत्री एंटोन गेरासेंको ने एएफपी को जानकारी देते हुए कहा है कि हादसे में 25 लोग मारे गए हैं, जबकि दो घायल हुए हैं। यूक्रेन में एयरफोर्स का एक विमान शुक्रवार को हादसे का शिकार हो गया है। जानकारी के मुताबिक हादसे में मिलिट्री स्टूडेंट्स के समेत 25 लोग मारे गए हैं, वहीं दो लोग गंभीर रूप से घायल होने की खबर है। यूक्रेन के पूर्वी हिस्से में खारकीव इलाके में यह हादसा हुआ है। मंत्री एंटोन गेरासेंको ने बताया कि हादसे में 25 लोग मारे गए हैं, जबकि दो लोग घायल हुए हैं। दो अन्य लोगों की तलाश की जा रही है। उन्होंने बताया कि ट्रांसपोर्ट प्लेन में 28 लोग सवार थे। इसमें से 21 लोग मिलिट्री स्टूडेंट्स थे, जबकि सात विमान के क्रू के सदस्य थे। मंत्री ने बताया कि हादसे की वजह का पता अभी नहीं चल पाया है। यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ने कहा कि वह शनिवार को इस इलाके का दौरा करेंगे। उन्होंने फेसबुक पर, पर लिखा कि वह तत्काल हादसे की जांच के लिए एक आयोग गठित कर रहे हैं। यह आयोग हादसे के कारणों की जांच करेगी। बताया गया है कि एंटोनोव 26 परिवहन विमान स्थानीय समय अनुसार रात आठ बज के पचास मिनट पर चुहीव सैन्य हवाई अड्डे से दो किलोमीटर की दूरी पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। दुर्घटना के बाद विमान में आग लग गई। आग पर काबू पाने के लिए एक घंटे लगा। हादसे में 25 लोग मारे गए हैं, दो गंभीर रूप से घायल हैं। धन्यवाद। खबरों में बने रहने के लिए Pragati Media को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।